अगर आप भी इस बारिश के मौसम में पकौड़े खा के बोर हो चुके हैं तो मैं आपके लिए लेके आई हूँ उड़द दाल के बड़े की रेसिपी। बहुत सिंपल तरीके से मैं इसे बनाऊँगी और एक ट्रिक बताऊँगी जिससे आप भी इसे आसानी से बना सकते हैं। तो बड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पर धुली हुई उड़द दाल ली है एक कप। आप चाहें तो छिलके वाली दाल भी ले सकते हैं। इसे मैंने पाँच घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दिया था। बहुत अच्छी तरीके से भीग चुकी है। अब मैंने इसे छलनी में निकाल लिया है ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। अब मैं इसको डालूँगी मिक्सर जार में। इस दाल में पीसते वक्त बहुत ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना है। आधा चम्मच साबुत जीरा डालेंगे, तीन से चार हरी मिर्च कटी हुई बड़ी बड़ी साइज़ में और धनिया के पत्ते। अब हम इसे पीस लेंगे। मैंने मिक्सर जार में इसे रख दिया है। अब मैंने यहाँ पर डाला थोड़ा पानी, बहुत ज़्यादा पानी का यूज़ ना करें और इसे पीसेंगे और बीच बीच में हम इसे चेक करेंगे और ऐसे मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लगता है कि ये अच्छी ढंग से नहीं पीस पा रही है तो ही आप इसमें पानी ऐड करें। यहाँ पर मैं दो से तीन चम्मच पानी और ऐड कर लूँगी ताकि ये दाल आसानी से पीस सके और ढक के हम इसे पीस लेंगे। इधर आप देख सकते हैं ये पीस चुकी है दाल। इस दाल को बहुत बारीक नहीं करना है और बहुत ज़्यादा इसे मोटा भी नहीं रखना है। अब हम इसे अगले बर्तन में निकाल लेंगे। ये देखिए किस तरीके से मैंने पीसा हुआ है इसे। अब हम इसमें ऐड करेंगे धनिया के पत्ते और यहाँ पर वन फोर चम्मच हींग ऐड की हुई है। हींग से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आधा चम्मच मैंने अजवाइन लिया हुआ है और आधा चम्मच रेड चिली पाउडर और वन फोर चम्मच हल्दी पाउडर। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ही इसमें डालें और दो से तीन मिनट के लिए हम इसे लगातार फेंट लेंगे। ऐसे लगातार चलाते हुए हम इसे फेंटेंगे। फेंटने से क्या होता है ना, जो हमारे बड़े होते हैं काफ़ी क्रिस्पी बनते हैं और अंदर से सॉफ्ट बनते हैं। अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा टेस्ट बढ़ाने के लिए गरम मसाला, आधा चम्मच डाला हुआ है। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालें वरना अवॉइड भी कर सकते हैं। फेंट लिया है मैंने इसे, आप देख सकते हैं। एक बार हाथों से इस तरीके से चेक कर लें। बिल्कुल फ्लफ़ी बैटर हमारा बनके तैयार हो चुका है। ये बड़े बनाने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब मैं इन बड़ों को बनाने की ट्रिक बताऊंगी जिससे आप आसानी से इसे बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक छलनी ली है, आपके पास चाय वाली छलनी गोल तरीके की हो तो आप वो भी ले सकते हैं। मेरे पास इस तरीके की बड़ी छलनी है। सबसे पहले हम छलनी में थोड़ा पानी लगाएंगे और जो बड़े का बैटर है ना, इसे इस तरीके से इसमें फैला लेंगे और बीच में इस तरीके से हम इसमें होल कर लेंगे। इस प्रोसेस को थोड़ा सा आपको सावधानी से करना होगा। उधर हमारा तेल भी अच्छा गर्म हो चुका है। ये मैंने बना लिया एक बड़ा, आप देख सकते हैं। और हम इसे इस तरीके से पलटेंगे तो आसानी से ये निकल जाते हैं बड़े, कोई भी दिक्कत नहीं होती है। लेकिन आप यहाँ पर थोड़ी सी सावधानी ज़रूर बरतें। इसी तरीके से मैंने सारे बड़े इसमें डाल लिए हैं और इन्हें हम लो मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे ताकि ये अंदर से भी पक जाए और बाहर से भी पक जाए। आप बिल्कुल तेज़ आंच में इसे ना पकाएं, वरना क्या होगा, अंदर से ये कच्चे रह जाएंगे और बाहर से पक जाएंगे। इन बड़ों को हम निकाल लेते हैं। मैंने निकाल लिए हैं, सारे बड़े बना के तैयार भी हो चुके हैं। अगर आपको आज की ये उड़द दाल की बड़े की रेसिपी पसंद आई तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।